वो संगीन से संगीन गुनाहों में शामिल है अपने विरोधियों को या तो वो तेजाप में नहला देता है या फिर सरे आम गोलियों से फुनवा देता है जेल के पीछे से मौत का खेल खेलना उसका शगल है अपने अलाके में वही पुलिस है, वही कानून और वही जच है बड़े बड़े पुलिस अबसरों को सब के सामने जलील करना उसकी आदत है उसके गुनाहों की पहरिस्ट इतनी लंबी है कि उसे तां उम्र जेल की सलाखों के पीछे भीज़ दिया है लेकिन ये उसकी सियासी सरपरस्ती है ये उसका रुत्बा है कि जेल की सलाखें की उसका खौफ कम नहीं कर पाए आखिर कौन है ये? आप भी देखिए सामने स्कॉर्ट करती नीली बत्ती वाली स्कॉर्पियो और उसके पीछे तीन और स्कॉर्पियो चार गाड़ियों का ये काफिला किसी वी आई पी का नहीं है ये काफिला एक कैदी का है इस काफिले में वो कैदी बैठा है जिसने तेजाब से नहला कर तीन भाईयों को मार डाला और आज आजीवन कैद की सजा काट रहा है जरा इस स्कॉर्पियों के भीतर देखी ये मुहम्मद शहापुद्दीन है वो मुहम्मद शहापुद्दीन जो सीवान के पूर्वसांसत थे लेकिन शहापुद्दीन की उस से भी बड़ी पहचान है कि वो सीवान में खौफ का दूसरा नाम है कहने के लिए ये सीवान जेल से शहापुद्दीन को भागलपूर जेल भेजने की कुसरत है लेकिन इस अदला बदली में सीवान के कथित साहब की सत्ता के गलियारों में हनक छिपी है बिहार में सुशासन के शोर शराबे और कोर्ट के फैसलों के बाद शहापुद्दीन की कुख्यात कहानियों का ताइरा सिमट गया था जिस शहापुद्दीन के नाम से लोग धर्राते थे सलाखों के पीछे पहुँचकर उसकी कहानी खत्म हो गई थी लेकिन अब सीवान जेल से बाहुबली की कहानी फिर सामने आई है सीवान के कधित साहब पर एक पत्रकार की हत्या का आरोप लग रहा है जिस शहर में पत्ता भी शहापुद्दीन की मर्जी से हिलता है वहाँ एक पत्रकार को गोलियों से क्यों भून दिया गया समझना आसान है हर सवाल का जवाब शहपुद्दीन पर आकर ठहर जाता है पता चला कि जेल के भीतर शहपुद्दीन ने 23 लोगों की हिट लिस्ट बनाई थी यही है 16 दिसंबर 2016 को अख़बार में छपी वो रिपोर्ट इसमें उन लोगों का जिक्र है जिसका चुन-चुन कर सफाया करवाने का शहपुद्दीन पर आरोप है इनमें उन लोगों के भी नाम है जो शहपुद्दीन के निशाने पर है गथित तोर पर यह रिपोर्ट पत्रकार राजदे और रंजन की थी इसी गुनाह में सरेराह राजदे और रंजन का भी कतल हो गया शहपुद्दीन की उस आतंक और खौफ को दिखाया और भूगता है जब सीवान का कोई पत्रकार उसके खिराफ लिखने की भी हमत नहीं करता था अमलों जब जाते थे सीवान और फ्रेस कांफिन्स करते थे तो किसी पत्रकार की हमत नहीं थी कि शहपुद्दीन के खिलाब का समाचार चाप सके कोई राजनितिक दल जलू स्री ने काल सकता है परदर्ष्यन नहीं कर सकता है कोई बंद का आवान नहीं कर सकता है हैरत अंगेज है कि सीवान जेल में शहपुदीन का दर्वार लगता था पार्टी कारेकरताओं से मेल मुलाकाते होती थी जेल के भीतर ही वो जज़ बनकर विवादों का निपडारा करता था जेल की दीवारों के बाहर बात करने के लिए उसके पास बाकाइदा दर्जनों मुबाइल फोन मौजूद थी जिले के डी-ेम और एसपी जेल में शहपुदीन की शान देखकर चकरा गए जब वो च्छा पैमारी के लिए जेल के भीतर गए तो 60 से भी जाता लोग सीवान के साहब से मिलने के लिए कतार में खड़े थी इसी वज़े से शहपुदीन को सीवान जेल से शिफ्ट कर भागलपूर सेंट्रल जेल भेजा गया जेल के अंदर से एक पत्रकार की हत्या करवाने का आरोग शहपुदीन की कहानी का बस एक सिरा है एक वक्त था जब उन्चास साल के शहपुदीन का आतंक केवल बिहार में ही नहीं बलकि बिहार के लोग भी जानते थे शहबुद्दीन वो नाम था जिसने अफराथ की दुनिया से राजडीती की दुनिया ने कदम रखा और सुभे की सियासत का अंदाज ही मुदढ़ा था सिवान से निकल कर शहबुद्दीन पूरे बिहार में चा गया ये है शहबुद्दीन की सियासी सरपरस्थी चुनावी सभाओं में लालू के साथ ये शहपुद्दीन की तस्वीर देड़ दशक पहले की है लेकिन मंच पर लालू के गरीबी शहपुद्दीन की मौजूद्दीन की बताती है कि आरजेटी सुप्रीमों के लिए उनके माइने क्या है यकीन नहों तो लालू के मौँ से शहपुद्दीन की तारीख भी सुन लेजिए कानून को मानने वाले लोग है 1990 से 2005 तक आरजेटी बिधायक और सांसद होकर भी शहपुद्दीन का नाम गुनाह दर गुनाह उचलता रहा और उसका अंजाम देख पूरा सूबा थर्राता रहा लेकिन लालू राबडी राज में शहपुद्दीन की घिर्वाँ पर कभी कानून के हाथ सखती से नहीं पड़े 2005 में नितीश कुमार के सुशासन राज में शहपुद्दीन के गुनाहों की दुनिया पर कानून ने सखती दिखाई ऐसा लगा जैसे बाहुबली शहपुद्दीन का सूरज अस्थ हो गया लेकिन जैसे ही 2015 में नितीश के साथ लालू का राज लोटा सीवान के कथित सरकार के जुर्म और जरायम की दुनिया रौशन हो गई ठीक उसी तरह जैसे 2004 में थी उसके दरबार में आरजेटी नेताओं की हाजरी शुरू हो गई ये हैं नितीश कुमार के कैबिनेट मंत्री अब्दुल गफूर जो जेल जाकर शहपुद्दीन का हाल चालने रहे थे ये तस्वीर नितीश लालू राज में शहपुद्दीन के पौव बारह होने की है नितीश सरकार के कैबिनेट मंत्री अब्दुल गफूर जेल चाकर शहपुद्दीन का हाल चालने रहे थे इस तस्वीर पर हंगामा भी मचा लेकिन न लालू के मंत्री का बाल बांका हुआ और न शहपुद्दीन के आतंक लोग पर पहरा लगा ये वो आतंक लोग है जिसकी धर्राहट 2004 में सबसे जादा महसूस की गई इस वक्त मैं सिवान्व शहर के चंद्रकेश्वर प्रसाद उर्फ चंदावाउ के घर पे हूँ जहां 2004 में इनके दो बेटों का अपहरन कर लिया गया फिर दोनों को शहबुद्दीन के गउँ परतापूर ले जाकर चंद्रकेश्वर प्रसाद के दोनों बेटों को तेजाब डाल कर मार डाला गया और आप शहबुद्दीन पर लगे और इस मामले में उन्हें उम्रकैद की सजा भी हुई चंद्रशेखर प्रसाद का गुनाह इतना था कि उन्होंने सीवान के सरकार का आदेश मानने से इंकार कर दिया था बदले में शहबुदीन ने पहले दो बेटों और फिर तीसरे बेटे को मौत के घाट उतार दिया परिवार आज भी खौफ में है सिवान के चर्चित तेजाब कांट से पहले भी शहबुदीन के नाम एक और बड़ा गुनाह तर्च है यह वो गुनाह था जिससे शहबुदीन का खौफ बिहार की सरहदों को पार कर देए 2001 में कुछ नेताओं की गिरफतारी का वारंट लेकर आए एक पुलिस अथिकारी को शहबुदीन ने सब के सामने ठपड जड़ लेकिन इसका अंजाम क्या हुआ यह बेहत गौर करने बाना है यह सीवान में शहबुदीन का गाउं प्रतापुर है 2001 में अपने अफसर की पिटाई पर कारवाई करते हुए पुलिस प्रतापुर पहुची तो उसका सामना शहबुदीन की असल ताकत से हुआ दो पुलिस कर्मियों के साथ आठ गाउं के लोग मारे गए लेकिन प्रतापुर में पुलिस दाखिल नहीं हो पाई मौके से पुलिस को तीन एके सैंतालीस भी परामद हुई इंडिया टीवी के शो आपकी अदालत में शहबुदीन ने खुद बताया कि उनके पास हथियारों का कितना बड़ा जखीरा है 1932 से जो लोग जानते होंगे मुझे मेरे घर में 1932 से बंदूखे हैं वो परिवार 1932 से कैसा रहा होगा ये आप अंदाया लगा सकते हैं आप जानकर चौक जाएंगे कि सीवान में शहबुदीन की सल्तनत के खिलाफ जिसने भी आवाज उठाई उसका काम तमाम हो गया लेफ्ट और सीपी आई माले के साथ उनकी अदावत के किस्से सीवान के डियवी कॉलेज से ही मिलते हैं 1980 में डियवी कॉलेज से राजनिती में कदम रखने वाले शहबुदीन लेफ्ट और भागपा माले के बीच अदावत शुरू हो गई इसी टक्राव से सीवान में दो राजनितिक धूनिया बन गई और इसी वज़ा से 1993 से 2001 के बीच बागपा माले के 18 समर्थक और कारिकरताओं को अपनी जान गवानी परी CPI माले से अदावत का अंजाम था कि 1997 में जेनियू छातर संग के अध्यक्ष रहे चंदरशेखर को सीवान में गोलियों से चलनी कर दिया गया उस वक्त चंदरशेखर सीवान में नुककर सभा कर रहे थे इस हमले में शहबुदीन के बेहत गरीबियों का नाम आया जब तक चंदरशेखर की माँ जिन्दा रही वो चीख चीख कर बताती रही कि जेल से हकूमत चलाने वाले शहबुदीन ने उनके बेटे को सरयाम मरवा दिया मेरा बढ़ापा के लाठी मेरा क्रेजा के टुकड़ा मेरा रतन तो ले लिया दरबारत जेपी चोकपर लोग बलते नहीं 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 हमें बताया कि सिवान से शहबुदीन आया हुआ था दिल्ली और उसने चंदु को बलाया और कहा कि यदि आप दिवान अपने दोस्तों से मिलने आ रहे हो या मा से मिलने आ रहे हो मुझे कोई आपती नहीं होगी मैं आपका स्वागत करूँगा मगर आप राजनीती के तोर पे मता हो आइसा और माले के तरफ से यहां काम करने मता हो शहबुदीन के गरीबियों ने चंदरशेखर को गोलियों से भून दिया इस घटना के बाद शहबुदीन का खौफ सीवान की तहलीज को लांग गया कॉलिज के जमाने में यानि 1986 में शहबुदीन के खिलाफ पहला अपराधित मामला तरच हुआ और इसके बाद जल ही सिवान के थानों में उसके नाम जी हिस्ट्री शीट हो लेकिन अपनी दवंगई के जोर पर शहबुदीन ने राजनीती का रुप किया और 1986 के विधान सभाद चुनाव में आरजेडी का टिकेट भी हासल गठी ये चुनाव शहबुदीन ने जीता और फिर इसके बाद कभी पीछे मोकर नहीं देखा सिवान में उसकी बड़ती ताकत को देखते हुए आरजेडी में उसे 1996 के लोगसभाद चुनाव में उतारने का पैसना दिया साल 2000 तक सिवान में शहाबुदीन की समानांतर सरकार चलती थी शहाबुदीन के इच्छा ही कानून थी शहर के डॉक्टरों की फीज से जमीन विवाद और पारिवारिक छगड़े तक शहाबुदीन के दरबार में तै होते थी 1999 में जब CPI माले कारेकरता की हत्या के केस में 2004 में शहाबुदीन को गिरफतार किया गया तो उन्होंने अस्पताल में ही अपनी अदालत लगा दी अदालत लगाने पर पटना हाई कोट ने संग्यान लिया और उन्हें वापिस जेल भेज दिया लेकिन 2004 में लोकस्वा चुनाव में सिबान में 500 से जादे बूथ लूट लिये गए चुनाव फिर से हुए तो जेल में रहते हुए शाहबुद्दीन ने जीत हासिल की और सिबान पर अपना दबदबा काईम रखा ये आरजेडी में शाहबुद्दीन के रुत्बे का ही असर था कि छोटे लाल गुपता अपहरन और हत्याकान में सजा याफता होने के बाद उनके चुनाव लड़ने पर रोक लगी तो पार्टी ने उनकी पत्नी हिना शाहब को लोकसभा का टिकट दिया हाला कि इस चुनाव में निर्दलिय उन प्रकाश यादों ने हिना शाहब को हरा दिया ये वो उन प्रकाश यादों थे जिसे कभी शाहबुद्दीन ने सरयां बीटा था शाहबुद्दीन पॉलिटिकल साइंस में म.A. और पी.H.D. हो लेकिन जुर्म में मास्ट्री ही उसकी असल पहचान है वो अपने गुनाहों पर कभी सफाई नहीं देता है बलकि खुल कर कबूल करता है कि हाँ मैंने ऐसा किया अपने समर्थगों के बीच शाहबुद्दीन की छवी रॉबिन हुड की तर है इसलिए ये भी कहा जाता है कि सिवान में कानून का राज नहीं शाहबुद्दीन का राज चव्दाव ह scrolling time सिवान में 1986 से 2004 तक शाहबुद्दीन की तूटी बोलती थी लेकिन शाहबुद्दीन के गुना इतने संगीन थे कि कानून के हाथ लालू राज में ही उन तक पहुँचने लगे 2003 में बिहार के डीजी पी ने एक रिपोर्ट तयार की और इस आधार पर शाहबुदीन के खिलाफ पुराने केस फिर से खुल गए और उन्हें आत्म समर पढ़ करना पड़ा हत्यार डकैती के ड्नेपिंग कोई भी इस तरह का सबसे बड़ा से बड़ा अपराद नहीं है जिसका निर्देशन वो नहीं करते हैं या जिसमें खुद भाग उन्होंने लें दिया है हमने अपने रिपोर्ट में लिखा था और सीबी आईवी कह रही है इस तरह का परमान दिली पुलिस के सामने आया था कि अलकाइदा से उनका कनेक्शन है अलकाइदा से और कास्मी टेरिरिस्स से उनको एक एफोटी से बुन और और आरम्स मिलता है इस सखती की कीमत डी जी पी डी पी ओजहा को चुकानी पड़ी डी पी ओजहा पत से हटा दिये गए और सत्ता से टकराने की वजह से आखिरकार उन्हें वियरस लेना पड़ा ये तब मुमकिन हुआ जब शहा पुदीन पर आईस आई कश्मीरी आतंकियों और अलकाइदा से रिष्टों के गंभीर आरोप लगे